नमस्कार, एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के लिए एक मिडिल क्लास फैमिली के द्वारा बनाया जा रहा जो घर है, छत के ढलाई से पहले तक का जो काम किया गया है, इसके बारे में आप लोग को जानकारी देना चाहता हूँ। किस तरीके से यहाँ पे सिर्फ 43 फीट बाई 30 फीट में इस घर को बनाया जा रहा है। अंदर भी चलकर दिखाऊंगा आप लोग को कितना का खर्चा लगा है, इसके बारे में भी बताऊँगा। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो तो आपको अंदाज़ा चलेगा आपको अपना घर का पैटर्न किस तरीके से आपको रख सकते हो या फिर आपका कितना खर्चा है वो आ सकता है। तो चलिए ज़्यादा लेट ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिएगा। तो ये तो फ्रंट व्यू आप देख पा रहे हो तीस फीट का है, साइड व्यू यहाँ पे तैंतालीस फीट का रखा गया है। बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा यहाँ पे काम करने का कोशिश है वो नहीं किया जा रहा है, जैसे कि इजीली आप देख सकते हो। साइड में आप यहाँ पे देखिएगा तो विंडो है वो बॉक्स डिजाइन का है, उसके साथ साथ जो कॉलम है साइड की तरफ आपको चार से पाँच कॉलम देखने को मिलेगा। फिर आपको ये लाइन है वहाँ पे भी कॉलम देखने को मिलेगा बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में, फिर उधर भी आपको देखने को मिलेगा। इसका टॉप व्यू भी आज मैं आप लोग को दिखाने वाला हूँ, ऊपर लेकर चलूँगा, दिखाऊंगा कि किस तरीके से इसका काम है वो किया जा रहा है। तो देखिए ये जो कॉलम है, एक कॉलम का आपको दिखा देता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा चलेगा कि किस तरीके से इस घर का टोटल कॉलम का काम है वो किया गया। फिनिशिंग बहुत ज़्यादा अच्छा भी नहीं, बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे में थोड़ा बहुत हनीकॉम्ब वगैरह आ चुका है। नौ इंच बाई बारह इंच का ये कॉलम है। अगर इस तरीके से आप छः सरिया के साथ ये कॉलम का निर्माण किया गया, बारह एमएम का छः सरिया का इस्तेमाल किया गया है। अगर आप इस तरीके से काम करवाते हो कॉलम के लिए तो इजीली आप अपने घर को दो से तीन तला तक ले जा सकते हो। नौ इंच बाई बारह इंच का कॉलम से किसी भी तरह का आपका भविष्य में जो प्रॉब्लम है वो आने वाला नहीं है। इस तरीके से सारा कॉलम है, इसी तरीके से काम है वो किया गया है, साइज भी सेम है। और ये जो बीम आप देख पा रहे हो दस इंच बाई दस इंच का यहाँ पे घर के लिए प्लेन बीम का काम है वो किया गया, आसानी के साथ देख सकते हो। इसमें चार सरिया का इस्तेमाल किया गया है बारह एम एम का। तो दोस्तों यहाँ पे बारह एम एम का सरिया का इस्तेमाल बीम में भी, बारह एम का सरिया का इस्तेमाल यहाँ पे कॉलम में भी किया गया। फ्रंट एलिवेशन में आपको जो काम किया गया उसको दिखाता हूँ। थोड़ा अलग टाइप से काम यहाँ पे किया जा रहा है, ये आप इसलिए यहाँ पे देख पा रहे हो। यहाँ पे मेन एंट्रेंस भी है और इसके साथ जो विंडो है, विंडो के ऊपर में कुछ अलग टाइप का यहाँ पे जो काम है, आने वाले दिन में आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इससे कंप्लीट है वो किया गया। तो देखिए ये जो है फ्रंट एलिवेशन की तरफ हम आगे बढ़ते हैं, फिर जल्दी से चलेंगे अंदर, जानेंगे कितना का है वो खर्चा। वो जितना काम के बारे में आप जानते हो उतना आप अंदाज़ा लगा पाएगा पाएगा अपने बनने वाले घर के लिए कि आपको कितना का खर्चा है वो आ सकता है। फ्रंट व्यू देखिए लगभग तीस फीट के आसपास का फ्रंट व्यू यहाँ पे रखा गया है, ये आप आसानी के साथ देख सकते हो। यहाँ पे साढ़े चार फीट बाई सात फीट का मेन एंट्रेंस का यहाँ पे गेट है। इसका पैटर्न मुझे बहुत पसंद है, अभी दिखाऊंगा अंदर में किस पैटर्न पे घर को बनाया जा रहा है और अच्छा सा जगह को यूटिलाइज़ किया गया उसे भी आप देखिएगा। इधर सीढ़ी मिलता है, उसके साथ साथ इधर आपको मिल जाता है इस घर के लिए पहला रूम। सीढ़ी का लैंडिंग बाहर की तरफ निकला हुआ है, अभी आपको दिखाऊंगा। चलिए चलते हैं अंदर और देखते हैं कि छत के ढलाई से पहले तक का किस तरीका से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। घुसने के साथ ही आपको यहाँ पे मिल जाता है गली जैसी जगह, फिर आगे में आपको मिल जाता है हॉल बोले या फिर डाइनिंग एरिया आप वहाँ पे बोल सकते हो। यहाँ पे मिल जाता है आपको किचन, इसके जस्ट बगल में आपको मिल जाता है इस घर के लिए सीढ़ी। ये आप देख सकते हो बिल्कुल क्लॉक वाइज वास्तु के अनुसार बना हुआ ये सीढ़ी है। दोस्तों बहुत सारे लोग नीचे का जो सीढ़ी होता है उसको ढलाई के साथ काम करते हैं, स्लैब का कास्टिंग करते हैं, उसके बाद ईंट के साथ भी बनाते हैं, उसमें खर्चा थोड़ा कम आता है। लेकिन यहाँ पे देखिएगा फुल्ली आरसीसी आपको स्टेयरकेस देखने को मिल रहा है। ये सेकंड फ्लाइट पार्ट के लिए सरिया है वो निकाला गया है। बारह एम एम का सरिया का इस्तेमाल यहाँ पे जो घर का सीढ़ी है इसमें किया जा रहा है, इसलिए आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो देखिए ये तो हो गया आपका इस घर के लिए सीढ़ी, यहाँ पे हो गया आपका किचन, वहाँ पे हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया, पीछे की तरफ दो रूम और आपको देखने को मिलेगा। देखिए दोनों रूम है, उसके बाद में अटैच टॉयलेट बाथ एक रूम में यहाँ पे बनाया जा रहा है जो कि इस घर के लिए मास्टर बेडरूम होगा। तो देखिए यहाँ पे मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ, इस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। ये हॉल वहाँ पे आप एंटर करते हो घर में, यहाँ पे आपको मिल जाता है किचन इस घर के लिए देख सकते हो। और किचन में कुछ अलग टाइप से काम किया गया है, यहाँ से भी आप अपने बनने वाले घर के लिए कुछ आइडिया है वो ले सकते हो। डबल स्लैब के साथ यहाँ पे काम है वो किया जा रहा है। और यहाँ पे देखिएगा तो ये स्लैब हो गया, यहाँ पे सिंक के लिए जगह यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे विंडो है। इसके साथ साथ एक और यहाँ पे एक्स्ट्रा स्लैब लगा लिया गया। हालांकि बहुत सारे लोग इससे इसको लगाने से कंफर्टेबल फील नहीं करते, ये आपके ऊपर है कि किस तरीके से आप अपना काम है वो करवाते हो। ये हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया हो गया, यहाँ पे पहला रूम हो गया, ये कॉर्नर पे रूम आप इजीली यहाँ पे देख पा रहे हो। कुछ इस तरीके से यहाँ पे काम है वो किया गया है। अगर साइज़ का बात कर लिया जाए तो लगभग ग्यारह फीट बाई बारह फीट के आसपास का ये रूम है, आप देख सकते हो। और यहाँ पे डबल विंडो के साथ काम है वो किया गया है, ये देख सकते हो। कॉर्नर वाला जो रूम होता है वहाँ पे अगर आपके पास है दोनों तरफ जगह तो आप डबल विंडो का प्रयोग ज़रूर करवा लीजिएगा, इससे आपका बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स हो सकता है। और इसके साथ साथ तो राइट साइड में काम किया गया है, इस घर के लिए मास्टर बेडरूम वगैरह है। अभी दिखाऊंगा आपको कि किस तरीके से यहाँ पे काम किया गया है। टॉप भी, भी इसका दिखाऊंगा जहाँ से आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि किस पैटर्न पे इस घर को बनाया जा रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे वार्डरोब वगैरह के लिए जगह रूम के अंदर में छोड़ा गया है और एक विंडो भी यहाँ पे देख सकते हो। उसके साथ दूसरा जो दीवार है वहाँ पे भी एक विंडो, मतलब टोटल दो विंडो के साथ दो वेंटिलेटर के साथ यहाँ पे जो घर है उसका काम किया जा रहा है। आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो चलिए थोड़ा और चलते हैं आगे, उसके बाद मैं आपको टॉप भी दिखाता हूँ कि किस तरीके से इस घर का काम है वो किया जा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये देखिए इस तरीके से काम किया जा रहा है। जो घर का बाहरी दीवार है वो दस इंच का है, अंदर का दीवार है वो पाँच इंच के साथ में यहाँ पे रखा गया। दोनों तरफ रूम, बीच में यहाँ पे कॉमन टॉयलेट बाथ बनाया जा रहा है। ये देखिए इस तरीके से एक और रूम यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। यहाँ पे वार्डरोब वगैरह भी रूम में निकाला गया है। और आजकल लोग ज़्यादातर घर में रूम में जो वार्डरोब है उसका काम करवाते हैं। ऊपर में विंडो देख सकते हो, ऊपर में वेंटिलेटर देख सकते हो, यहाँ पे वार्डरोब के लिए जगह दिया गया है। आप ढलाई के साथ भी बना सकते हो और ईंट का जुड़ाई के साथ भी बना सकते हो। तो देखिए इस तरीके से है वो किया जा रहा है। अब अंदर का जो दीवार है वो सारा पाँच इंच के साथ ही रखा गया। पार्टीशन वाले यहाँ पे आपको कॉमन टॉयलेट बाथ देखने को मिल गया। उसके साथ इधर आपको एक और रूम देखने को मिल गया। मतलब टोटल इस घर में चार रूम अब तक आप देख पा रहे हो। चार रूम के साथ hall, dining area, kitchen, toilet bathroom के साथ सीढ़ी देख रहे हो। साइज़ का बात कर लीजिए तो forty three feet by thirty feet में इस घर को बनाया जा रहा है। दोस्तों मेरा तबीयत थोड़ा ठीक नहीं, फिर भी मैं आप लोग के लिए कोशिश कर रहा हूँ कि आप लोग को कुछ जानकारी दे दिया जाए ताकि आप लोग को कुछ आइडिया मिल जाए, क्योंकि मैं डेली बेसिस पे आप लोग को घर बनाने से संबंधित वीडियो वो दिखाते रहता हूँ। तो ये तो आप देख पा रहे हो कि अंदर का जो दीवार है वो पाँच इंची का यहाँ पे रखा गया है और इसके साथ साथ जो बाहरी दीवार है वो दस इंच के साथ में यहाँ पे रखा गया है। प्रॉपर तरीके से कॉलम और बीम का इस्तेमाल करते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, अंदर में आप इस तरीके से पार्टीशन वाल के रूप में पाँच इंच के साथ काम करवा सकते हो। बाहर का सारा दीवार आप दस इंची का यहाँ पे देख पा रहे हो। फर्श वगैरह बनाने का काम अभी बाकी है, सॉइल फिलिंग का काम आप देख पा रहे हो कि कंप्लीट है वो किया गया है। और कॉलम में देखिए, कॉलम बहुत ज़्यादा यहाँ पे अच्छा फिनिशिंग के साथ काम नहीं किया गया अंदर वाला कॉलम में, आप यहाँ पे देख सकते हो थोड़ा और भी ज़्यादा यहाँ पे अच्छा से काम है वो किया जा सकता था। तो ऑलमोस्ट बात किया जाए ब्रिक वर्क का तो छत की ढलाई से पहले तक का काम है वो कंप्लीट कर लिया गया है। आसानी के साथ आप यहाँ पे देख सकते हो ये सारा जो ब्रिक वर्क है छत के ढलाई से पहले तक काम कर लिया गया, थोड़ा बहुत बाकी है तो उसके बारे में अभी आने वाले दिन में आप लोग को अपडेट दूंगा कि किस तरीके से जुराई करते हुए घर का छत का जब ढलाई कर दिया जाएगा तो वॉक थ्रू फिर से आपको लाऊंगा, दिखाऊंगा। छत का हाइट का बात कर लिया जाए तो साढ़े दस फीट का रखा जा रहा है, जबकि लिंटल बीम का हाइट का बात कर लिया जाए तो सात फीट के आसपास का रखा जा रहा है। इसलिए आप यहाँ पे देख पा रहे हो। तो चलिए दोस्तों, मैं आप लोग को जल्दी से इस घर के जो छत का काम किया जा रहा है वहाँ पे ले चलता हूँ सीढ़ी के साथ में, और उसके साथ आपको टॉप भी दिखा देता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे छत वगैरह का ढलाई है वो किया जाएगा, उसके साथ साथ कहाँ पे किस तरीके से इस घर का पैटर्न रखा गया, किस तरीके से डिजाइनिंग किया गया है। तो देख सकते हो यहाँ पे जो ऊपर से जो काम किया गया है, यहाँ से मेन एंट्रेंस है इस घर का, यहाँ से आप घर में एंटर करते हो, उसके साथ आपको यहाँ पे मिल जाता है सीढ़ी। सीढ़ी का लैंडिंग में अभी मैं खड़ा हुआ हूँ, यहाँ पे आपको मिल जाता है किचन, उसके आगे आपका हॉल के साथ साथ डाइनिंग एरिया मिलता है, उसके साथ दोनों कॉर्नर पे दो रूम मिलता है, वो मास्टर बेडरूम है, इसके लिए उसके लिए आपको अटैच्ड टॉयलेट बाथरूम यहाँ पे देखने को मिलता है। रूम के अंदर से ही टॉयलेट बाथ का गेट है वो लगाया गया है। उसके साथ साथ एक और यहाँ पे रूम मिलता है, उसके बाद यहाँ पे कॉमन टॉयलेट बाथ मिलता है, उसके साथ में फिर आपको यहाँ पे एक और रूम देखने को मिल जाता है। टोटल चार बेडरूम के साथ में इस घर को बनाया जा। बात कर लीजिए कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपए का खर्चा आया है, तो इस घर के मकान मालिक और ठेकेदार के अनुसार इस घर को बनाने में अब तक पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास में खर्चा है वो आ चुका है। काम आपके सामने है, जैसे ही आगे काम बढ़ाया जाएगा स्टेप वाइज वीडियो लाऊंगा, बताऊंगा कि किस तरीके से घर को कंप्लीट किया गया और कंप्लीट होने तक पूरा कितना पैसा खर्चा आया। ऐसे बहुत सारा घर का डिज़ाइन और वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you so much.